आज मैं आपको बताने जा रही हूँ Face Wash करने का सही तरीका। हाँ जी, ये वीडियो देखने के बाद आप में से 50 टू 60 परसेंट लोगों को ये अंदाजा होगा कि वो अपना फेस गलत तरीके से वॉश करते हैं। बूम, यस, तो उसको सही कर लीजिए, क्योंकि अगर आप Face Wash ही गलत तरीके से कर रहे हैं तो ऑब्वियसली अगली स्किन केयर का कोई फायदा नहीं होगा। नंबर वन मिस्टेक, बहुत सारे लोग जब पार्टी से या दावत से थक के घर आते हैं तो वो इस तरह के मेकअप वाइप्स इस्तेमाल करते हैं अपने फेस को साफ करने के लिए और उसके बाद वो बेड पे चले जाते हैं। ये गलती बिल्कुल मत करिए। हमेशा रात को चाहे आप जितने भी थके हैं डबल क्लिनजिंग लाजमी करिए। अब आप में से बहुत सारे लोगों का सवाल था कि डबल क्लिनजिंग होती क्या है, तो डबल क्लिनजिंग का मतलब होता है कि आप अपने फेस को अपने क्लिनजर या Face Wash से वॉश करने से पहले मिसेलर वाटर या फिर किसी क्लिनजिंग बाम से साफ करते हैं। मेरी स्किन क्योंकि ऑयली है, एक्नी प्रोन है, इसलिए मैं इस्तेमाल करती हूँ मिसेलर वाटर। उसको इस तरह के पैड पे लगा के अपवर्ड स्ट्रोक में मैं अपना मेकअप रिमूव करती हूँ। अगर मैंने किसी दिन सिर्फ सनब्लॉक लगाया हुआ है तो भी मैं पहले मिसेलर वाटर से अपने फेस को वॉश करती हूँ, उसके बाद मैं अपने नॉर्मल क्लेंजर से अपने फेस को वॉश कर लेती हूँ। इस चीज को कहते हैं डबल क्लेंजिंग। अब बहुत सारे लोगों का सवाल है कि इसमें डबल क्लिनजिंग में फायदा क्या है, तो बेसिकली आपकी क्लिनजिंग बाम जो कि आप इस्तेमाल करेंगे अगर आपकी स्किन ड्राई या नॉर्मल है, और आपका मिसेलर वाटर जो कि आप इस्तेमाल करेंगे अगर आपकी स्किन ऑयली या एक्नी प्रोन है, ये आपके पोर्स के अंदर जमे हुए मेकअप या सनब्लॉक को निकालता है और उसके बाद आपका जो नॉर्मल क्लेंजर या Face Wash है वो बाकी थोड़ा बहुत जो, अ, मेकअप डस्ट या डर्ट रह जाता है उसका, अ, रिमूव कर देता है और इस तरह आपकी स्किन जो है वो अच्छे तरीके से साफ हो जाती है और रेडी हो जाती है आपकी बाकी स्किन केयर के लिए। अब नंबर वन मिस्टेक जो आप लोग करते हैं नॉर्मली Face Wash करते हुए वो ये है कि आप अपने Face Wash को अपने ड्राई फेस पे ही रब करना शुरू कर देते हैं। मत करिए, पहले अपने फेस पे वाटर स्प्लैश करिए और उसके बाद अपने फेस पे Face Wash लगाइए। नंबर टू मिस्टेक ये है कि आप लोग Face Wash को मुंह पे लगाने के बाद वहां पे रब करके उसकी झाग बनाते हैं, तो ऐसा नहीं करिए। Face Wash या क्लेंजर को पहले अपने हाथ पे रब करके उसकी झाग बनाएं और उसके बाद अपने फेस पे उसको हल्के से मसाज करें। नंबर थ्री मिस्टेक कि आप लोग उसको फेस पे लगाते ही क्विकली वॉश कर देते हैं, तो ऐसा मत करिए। उसको तीन से चार मिनट के लिए अपने फेस पे रहने दीजिए ताकि आपके Face Wash में जो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स हैं उनको इतना टाइम मिले कि वो आपकी स्किन पे काम कर सकें, क्योंकि कोई मैजिक तो है नहीं कि जल्दी से लगाया उसको वॉश किया। अगर आप उसको अपने फेस पे थ्री टू फोर मिनट्स नहीं रहने देंगे तो उसको काम करने का टाइम नहीं मिलेगा। Number four mistake, face wash करने के बाद आप अपने, अ, फेस को बहुत रफली टॉवल से रब करके साफ करते हैं। ऐसा मत करिए। आपकी स्किन के ऊपर से अभी-अभी आपने जो है वो डस्ट और डर्ट उतारी है, उस टाइम आपकी स्किन जो है वो ज़्यादा सेंसिटिव होती है।
अगर आप बहुत ज़ोर से टॉवल से रब करेंगे तो आपकी जो स्किन है उसका बैरियर डिस्टर्ब हो जाता है। नंबर फाइव मिस्टेक है कि आप लोग Face Wash करने के बाद अपने वॉशरूम से बाहर आते हैं, अपने ड्रेसिंग टेबल तक आते हैं और फिर आके अपना मॉइस्चराइजर या हाइलुरोनिक एसिड सीरम लगाते हैं। ऐसा मत करिए। Keep your hyaluronic acid serum या moisturiser on in your washroom, ठीक है। और जैसे ही आपने Face Wash किया है, अपने हल्के गीले फेस के ऊपर आप अपना हाइलुरोनिक एसिड सीरम जो है उसको डैब डैब करके लगाइए ताकि वो जो मॉइस्चर आपके फेस पे है वो आपकी स्किन में लॉक हो जाए। तो प्लीज़ अगर आप ये सारी मिस्टेक्स कर रहे थे तो अब मत करिए, अपने फेस को सही तरीके से वॉश करिए और मुझे अपना फीडबैक कमेंट में बताना मत भूलिएगा।